और दे दीजिए तेजो सर्वत्र चमकते हुए अग्नि तथा सूर्य की भांति प्रकाशमान दुबई अप्सराएं देख रहा हूँ और मेरे मत तुम्हें ब्रह्मा जानने की वास्तु विश्व के महान आधार सनातन धर्म के रक्षक प्रमाण पुरुष हो। आपको आदि और मध्य अंत रहित अनंत शक्ति और अनंत भुज चंद्र सूर्य नेत्र जिसके ऐसे कीर्तिमान अग्नि के सदृश मुख्य वाला अपना तेज इस संपूर्ण संसार को तपते हुए देख रहा हूँ। हे महात्मन, पृथ्वी और आकाश के मध्य की वह अनंत और संपूर्ण दिशाएं आपसे ही व्याप्त हो रही हैं। आपका ये अद्भुत उग्र रूप देख तीनों लोक व्यथित हो रहे हैं। देखो, देवताओं के समूह तुम्हारी शरण आ रहे हैं और उनमें कितने भयभीत होकर साथ जोड़े आपकी प्रार्थना करें। हे महर्षियों महर्षि और सिद्धों समूह अस्वस्थ होकर कहकर नाना प्रकार की आपकी प्रशंसा कर रहा है। रुद्र, आदित्य, वसु, साध्य, विश्व विश्वदेव, अश्विनी, मारुत, पितृ, गंधर्व, यक्ष, असुर, सिद्ध इनके सम विसिद्ध होकर आपकी सेवा टटकती लगाकर देख रहे हैं। महाबाहो, अनेक नेत्र, अनेक बाहु, अनेक जांग, अनेक पेट, कराल दत्त युक्त आपका ये विशाल रूप देखकर देख सब अत्यंत भयभीत हो रहे हैं और मैं भी घबरा रहा हूँ। आकाश तक पहुँचे हुए हैं, आपके प्रकाशमान अनेक वर्षों से फैलाए हुए हैं। मुख के जलने वाले विशाल नेत्र युक्त तुमको देखकर विष्णु मेरे ब्रह्म मेरा जी घबरा रहा है, मुझसे धैर्य धरा नहीं जाता, चित्त स्थिर नहीं होता। हे देवेश, जगन्निवास, इन भयंकर दाढ़ों वाले कालगिन सदृश आपके मुख को देखकर मुझे दिशा नहीं सूझती, मैं शांति नहीं पाता हूँ। अतः मुझ पर दया करो। धृतराष्ट्र, दुर्योधन पुत्र, आप अनेक साथ अनेक राजा भीष्म से द्रोण, कर्ण तथा हमारी ओर मुख्य मुख्य योद्धा बड़ी बड़ी दाढ़ों को युक्त आपके मुख को शीघ्रता से प्रवेश कर रहे हैं और उसमें कितने लोग आपके दांतों में चबकर ऐसे दिखाई देते हैं कि मानो उनका शरीर चूर्ण हो गया। जैसे नदियां अनेक जलधाराएं समुद्र की ओर बहती हैं, वैसे ही ये मनुष्य लोक के वीर आपके प्रज्वलित मुखों में प्रवेश कर रहे हैं, अग्नि के और पतंगे जैसे गिरते हैं। ये सब लोग आपके भी अपने नाश के लिए आपके मुख में बड़ी तेजी से प्रवेश कर रहे हैं। हे विष्णु, जलते हुए मुखों को चारों ओर सब वीरों को निगलकर आप जीभ चाट रहे हैं। आपकी तीक्ष्ण प्रभाएं समस्त संसार को तेज से व्याप्त कर लिप्त कर रही हैं। यह भयानक रूपधारी कौन है? ये मुझ में कौन हो? हे देवधर, आपको नमस्कार है, मुझ पर आप प्रसन्न हो जाओ। और हे जगत कर्ता आदि पुरुष, आपको जानने की इच्छा रखता हूँ, क्योंकि आपकी प्रवृत्ति मेरी समझ में नहीं आती। श्री भगवान बोले, संसार का नाश करने वाला मैं उग्र उग्र काल हूँ, समस्त जनों का संहार करने के लिए आया हूँ। तुम्हारे युद्ध न करने पर ये वीर जीवित नहीं रह सकेंगे। अतएव तुम उठो, शत्रुओं का संहार करो।
इस समृद्धि राज्य का भोग करो। हे सविस्य सव्यसाचिन, उनको मैंने पहले ही मार रखा है, तुम केवल निमित्त हो। जाओ, तुम मे, मेरे हुए मार, मेरे मरे मारे हुए द्रोण, भीष्म, जय जयद्रथ, कर्ण और अन्य योद्धाओं को मारो। घबराओ मत, युद्ध करो, तुम संग्राम में शत्रुओं को जीतोगे। संजय ने कहा, इस प्रकार श्री कृष्ण जी वचन सुनकर मुकुटधारी अर्जुन हाथ जोड़कर कपित बेभूत हुए और साष्टांग प्रणाम कर नम्रता पर बोले, हे श्री ऋषिकेश, हे हर्षिकेश, आपका गुणगान करने से सब संसार प्रसन्न प्रेम गन हो रहा है। राक्षस डरकर दिशाओं की ओर भागते हैं और सिद्ध पुरुष आपको नमस्कार करते हैं। सो ठीक है महात्मन, हे अनंत देवोधिदेव, हे जगन निवास, आप ब्रह्मा से भी श्रेष्ठ हो। आपको देवता क्यों न नमस्कार करें। व्यक्त भी आप भी व्यक्त भी आप हो तथा इन दोनों से परे हो। अक्षर भी आप ही हो, अनंत रूप भी आप आदिदेव हो, विश्व के परम आधार हो, तथा ज्ञाता हो, ज्ञेय हो, श्रेष्ठ स्थान हो। आप हो विश्व का विस्तार करने वाले आप हो। आप ही वायु, आप ही यम, आप ही वरुण, आप ही चंद्र, ब्रह्मा जी के पिता हो। आपको नमस्कार है, फिर फिर भी बार बार आप ही को नमस्कार। हे सर्वस्वरूप, आप अत्यंत वीर्यवान तथा अतुल्य पराक्रमी हो। आप जगत में व्याप्य हो, इसलिए स्वरूप हो। तुम्हारी महिमा को न जानकर मैंने तुमको अपना मित्र मानकर हे श्री कृष्ण, हे सखा, ऐसा जो तिरस्कार से कहा, जो प्रसाद में अथवा स्नेह से अचुक्त विश्व रूप तुमसे इन बालों क्षमता क्षमा मांगता हूँ, जो कि परिहास विहार सोने बैठने और भोजन का समय अकेले अथवा मित्रों के मध्य तुम्हारा अपमान किया। तुम इस स्थावर जंगम रूप लोक पिता और पूज्य महान गुरु हो। त्रिलोकी भी तुम्हारे सम्मान कोई नहीं है। अधिक तुल्य प्रभाव कहाँ से होगा। इसलिए ईश तुमको सिर झुकाकर प्रणाम करके यही प्रार्थना करता हूँ कि मुझ पर कृपा करो। हे देव, जैसे पिता पुत्र मित्र मित्र के और प्रिया प्रिय के अपराधों को क्षमा करता है, वैसे ही तुम अपराध को क्षमा करो। हे देव, जो पहले कभी नहीं देखा ऐसा आपका रूप देखकर प्रसन्न हूँ और भय से मेरा मन व्याकुल है, इसलिए पहली बार रूप मुझको दिखाओ और देवेश आप प्रसन्न हो जाओ। सत्रबाहु, हे दिव्य मूर्ति, आपको वही किरीट गदा और हाथ में चक्र धारण किए हुए देखना चाहता हूँ। श्री कृष्ण भगवान ने कहा, हे अर्जुन, मैंने प्रसन्न होकर तेजो में अनंत आद्य और विश्वरूप अपने योग और प्रभाव तुमको दिखलाया है, जिसके सारे अतिरिक्त तुम्हारे अतिरिक्त इससे पहले कि किसी ने नहीं देखा था। पांडवों में श्रेष्ठ मनुष्य लोक तुम्हारे सिवाय कोई वेदों का अध्ययन, दान और अग्नि हो होत्रादिक और घोर तपों करके भी ये रूप धारण किए मुझको नहीं देख सकता। मेरा ऐसा भयानक रूप देखा देख तुम व्याकुल और मूढ़ न हो। भय त्याग प्रसन्नचित्त होकर फिर मेरे तुम मेरा ही रूप देखो। संजय ने कहा।
श्री कृष्ण जी ने अपना चतुर्भुज रूप दिखलाया और सौम्य रूप धारण कर लिया। उन महात्मा से अर्जुन को जो भयभीत था धीरज बधाया। अर्जुन ने कहा, हे जनार्दन, आपके इस सौम्य दिव्य मंगल रूप को देखकर अब मैं प्रसन्नचित्त हो स्वतंत्रता को प्राप्त हो रहा हूँ। श्री कृष्ण जी बोले, हे अर्जुन, मेरा विश्व रूप, विश्व स्वरूप तुमने देखा है, इसका दर्शन संभव नहीं है। देवता भी इस रूप का दर्शन आकांक्षा रख करते हैं। हे अर्जुन, जैसे मेरा रूप देखने तुमने देखा है, ऐसा रूप वेदाध्ययन, तप, दान और यज्ञ आदि कर्म द्वारा देखना भी असंभव नहीं है। हे अर्जुन हे अर्जुन, परम तप मेरा जो विश्व रूप है, इसको मनुष्य अनंत भक्ति द्वारा जान सकते हैं और तत्व ज्ञान द्वारा इसमें लीन हो सकते हैं। हे अर्जुन, जो कोई मनुष्य मेरी ही भक्ति के लिए कर्म करते हैं, मुझको ही सर्वोत्तम मानते हैं और मुझमें ही भक्ति देखते हैं, सब संसारिक सुखों से मुख मोड़ चुके हैं, ऐसे संपूर्ण प्राणी मात्र से बैर त्याग चुके हैं, वे ही मुझको प्राप्त कर सकते हैं या मुझ में प्राप्त हो सकते हैं। ग्यारहवां अध्याय। नारायण जी बोले, हे लक्ष्मी, अब ग्यारहवें अध्याय महात्म सुनो। तंग बुद्ध नाम नगर था, जिसके राजा नाम सुखानंद था और श्री लक्ष्मी नारायण जी की सेवा बहुत करता था। एक बार एक वह वहाँ एक बड़ा विद्वान ब्राह्मण रहता था। वह विद्वान ब्राह्मण नित्य गीता के ग्यारहवें अध्याय का पाठ करता था और राजा भी वहाँ नित्य लक्ष्मी नारायण जी की सेवा करता था और पाठी भी नित्य श्रवण करता था। ऐसे करते करते बहुत काल व्यतीत हुआ। एक दिन राजा घर को गया। उस दिन अतीत देशांतर फिरते फिरते नगर में आए। अतीतों ने राजा से कोई जगह मांगी। राजा ने बड़ी हवेली खुलवा दी जहाँ अतीत उतरे थे। राजा ने सौदा किया। रसोई कर अतीत बड़े प्रसन्न हुए। अमृत को ले के राजा ने उनके दर्शन को गया। राजा को बेटा भी साथ गया, भृत्य साथ और कई भृत्य साथ थे। राजा उस हवेली में आया जो मानता था, उसके साथ बातचीत करने लगा। राजा का पुत्र खेलने लगा। वहाँ एक प्रेत रहता था। उस प्रेत ने राजा के पुत्र को मारा। चाकरों ने राजा को खबर करी। राजा यद्यपि सेवा करता था, वह कथा श्रवण करता, परंतु पुत्र मोह में राजा के मन में दुर्बुद्धि आ गई और राजा बोले, हे संत श्री, आपका दर्शन हमने आपको बहुत फला है। एक पुत्र था सो प्रेत ने मार दिया। तब ब्राह्मण ने कहा, हे राजन, चलो देखें कहाँ है तुम्हारा पुत्र। राजा ब्राह्मण महंत भी वहाँ आए जहाँ राजकुमार मृत पड़ा था। तब ब्राह्मण ने कहा, अरे प्रेत, अरे प्रेत, तू इस लड़के पर कृपा दृष्टि कर, जो ये लड़का जी उठे। मैं तुझे गीता जी के ग्यारहवें अध्याय का पाठ सुनाता हूँ, तू उसे श्रवण कर, इससे तेरा कल्याण होगा। विप्र ने गीता के ग्यारहवें अध्याय का पाठ किया। प्रेत का जल कर जल प्रेत पर जल छिड़का। तत्काल प्रेत ने पूत यो, प्रेत योनि से छूटकर देवी देह पाई और राजा का पुत्र उठकर सावधान हुआ। प्रेत श्याम सुंदर चतुर्भुज रूप होकर खड़ा हो गया। स्वर्ग विमान आया और उसमें बैठकर बैकुंठ चला गया। बारहवां अध्याय। अर्जुन ने पूछा, इस प्रकार जो भक्त सदैव योग मुक्त होकर आपकी उपासना करते हैं और जो व्यक्ति ब्रह्म पार ब्रह्मा को भजते हैं, इन दोनों में कौन श्रेष्ठ है? योगी श्री भगवान बोले, जो मेरे विषय में मन लगाकर श्रद्धापूर्वक मुझको भजते हैं वे उत्तम योगी हैं, परंतु जो इंद्रियों को संयम करके सर्व सर्वत्र समदृष्टि से रखने वाले सब प्राणियों के हित में लगे हुए अकथनीय, अव्यक्त, सर्वव्यापी और अचिंतनीय, सर्वविकार और अचल, ध्रुव और अक्षर का भजन करते वे मुझमें प्राप्त होते हैं। अव्यक्त में जिन जिनका चित्त आसक्त है वे कष्ट अधिक पाते हैं, क्योंकि अव्यक्त व्यक्ति गति को प्राणी कष्ट से पाते हैं। हे परात हे पार्थ, जो प्राणी अपने <clears throat> सब कर्मों को अर्पण करके मेरी शरण में आकर अन्य व्यक्ति से मेरा ध्यान करते हैं, पूजते हैं, उनके शरण में आए हुए भक्तों का मैं थोड़े समय ही मृत्यु संसार से उद्धार कर देता हूँ। मुझ में ही मन रखो, मुझमें ही बुद्धि को, तो तब तुम मुझमें ही निवास करोगे, इसमें कुछ संदेह नहीं है। हे धनंजय, यदि इस प्रकार तुम मुझमें अपने चित्त को लगाने में समर्थ न हो तो अभ्यास योग द्वारा हमारे पाने के लिए बारंबार यत्न करो। यदि अभ्यास भी ना कर सको तो मेरे उद्देश्य से व्रतादि ही करो। यदि मेरे लिए तुम कर्म करोगे तो तुम्हें मुक्ति प्राप्त होगी। यदि ऐसा भी ना कर सको तो मन को रोककर अन्य भाव से मेरी शरण में आ जाओ और फल की आशा छोड़कर कर्म करो, क्योंकि अभ्यास से ज्ञान उत्तम उत्तम है, ज्ञान से ध्यान श्रेष्ठ है और ध्यान कर्मों के फल को त्यागने में श्रेष्ठ है। त्याग से शांति प्राप्त होती है। जो किसी से द्वेष नहीं करता, सबका मित्र है, दरियाद्र है, ममता अहंकार जिसमें नहीं है, सुख दुख जो को जो समान जानता है, क्षमावान है, संतोषी है, स्थिर चित्त से इंद्रियों को वश में रखता है, दृढ़ निश्चयवान है, मुझमें अपना मन और बुद्धि को लगाए हुए ऐसा मेरा भक्त मुझको अति प्रिय है, जिसे न लोगों का भी है न ही लोगों से जो डरता है। ऐसे लोग जो ईर्ष्या दुष्टों से भय और विषाद से रहित हैं, वह मेरे प्रिय हैं। जो मुझ जो कुछ जो कुछ मिले उसी संतुष्ट हैं, पवित्र, निष्पक्ष और निष्पाप, दुख रहित, फल की आशा त्याग कर कर्म करने वाले ऐसे जो भक्त हैं वे मेरे मुझे प्रिय हैं। जो लोग जो लाभ से प्रसन्न न हो, किसी से द्वेष न करे, इष्ट पदार्थ के नष्ट होने पर दुखी न, किसी वस्तु की इच्छा न करे, शुभ तथा अशुभ दोनों का त्यागी हो, वह भगत मुझे परम प्रिय है। जिसको शत्रु और मित्र, मान और अपमान, सर्दी गर्मी, सुख दुख समान है और जो वासना से रहित है, जो निंदा और स्तुति को सम्मान जानता है, जितना जो मिले उसी से पर संतोष, जो ये नहीं जानता समझता कि ये मेरा घर है, जो मेहमान है, मेरा प्यार है, जो मुझ में श्रद्धा करके मुझे मानकर इस अमृत का सम्मान कल्याण का धर्म का आचरण करे, उपदेश अनुसार करते हैं, वह मुझे मुझको अत्यंत अप्रिय है। बारहवां अध्याय। श्री कृष्ण जी बोले, हे लक्ष्मी, बारहवें अध्याय का महात्म्य सुनो। दक्षिण देश में सुखानंद नाम का एक राजा रहता था। उसके राज्य के एक मंदिर एक मंदिर में एक ब्राह्मण भगवान नारायण की सेवा करता था। एक दिन भगवान जी ने उससे प्रसन्न हुए और श्री नारायण जी गरुड़ पर सवार होकर आए और उन्होंने कहा, तेरी क्या कामना है हे ब्राह्मण? बोला, हे प्रभु, मेरा भवसागर से उद्धार हो जाए। श्री भगवान बोले, हे ब्राह्मण, तुम गीता के बारहवें अध्याय का पाठ करो, तब तुम्हारा निश्चित ही भवसागर का उद्धार होगा। तब उस विप्र ने भगवान स्तुति की और श्री नारायण जी ने विप्र से कहा, हे विप्र ब्राह्मण, आज से इस नगर का इस राज्य तुझको दे दिया। इतना कह अंतर्धान हुए। वह विप्र भी घर को गया। इस देश के दे, इस देश के राजा को कोई संतान न थी। राजा ने उस विप्र को बुलाया और विप्र को राज्य देकर स्वयं तप करने को चला गया। वन विरक्त होकर निवास किया और वह विप्र राज्य करने लगा। श्री नारायण जी ने बोले, हे लक्ष्मी, ये गीता जी के बारहवें अध्याय का महात्म्य था। तेरहवां अध्याय। श्री कृष्ण जी बोले, हे कातन्य, हे कांते, ये शरीर क्षेत्र कहलाता है। इसके जानने वाले को क्षेत्र क्षेत्रज्ञ कहते हैं। इस संपूर्ण क्षेत्र में क्षेत्रज्ञ ही मुझे ही जान, क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ का जो ज्ञान है मेरे मत से ही ज्ञान है। ये क्षेत्र कैसे रूप है, उसमें कौन कौन से विकार होते हैं, उसकी उत्पत्ति किस प्रकार से हुई और क्षेत्र का प्रभाव क्या है, इत्यादि बातों को संक्षेप में तुमसे कहता हूँ, सुनो। अनेक ऋषियों ने अनेक प्रकार के छेदों को इस प्रकार बताया। हे वेदों और वेदों ने भी पृथक पृथक इसका वर्णन किया है और हित में वाले ब्रह्मा सूत्र में भी पदों को भी ये ज्ञान निश्चय किया है। पंचभूत, महाभूत, अहंकार, बुद्धि और अव्यक्त प्रकृति, दसों इंद्रियों और मन पंचों इंद्रियों के विषय तथा इसका इच्छा, द्वेष, सुख, दुख, संघात, चेतना, धृति, इनके समूह संक्षेप, क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ यही विकार हैं। मन और पखंड से रहित अहिंसा, सहनशीलता, सरलता, गुरु की सेवा, पवित्रता और अपने मन संयम इंद्रियों का विषय विरक्त और अहंकारित जन्म, मृत्यु, बुढ़ापा, रोग, दुखादि दोषों को रोकना, देखना, पुत्री इत्यादि आसक्ति न करना और इनमें अपने सुखी सुखी दुखी न मानना, इष्ट अनिष्ट प्राप्ति में हर्ष विषाद रहित रहना, अन्य और भाव से मेरी भक्ति करना, एकांत में रहना, जन समूह रहने से विराग सदा स्मरण रहना कि मेरे परमात्मा ही एक अंश है। ज्ञान प्राप्ति का उद्देश्य मोक्ष को सब सबसे श्रेष्ठ मानना है, इसे ही ज्ञान कहते हैं। इससे जो भिन्न है वह अज्ञान है। अब श्रेय अब ज्ञेय का स्वरूप वर्णन करते हैं, जिसको जानकर मनुष्य मोक्ष को प्राप्त होते हैं। वह आदि रहित बड़ों से रहित से बड़ा और अकथनीय होने से सत सत ही कहा जाता है और ना ही असत ही कहा जा, कहा जा सकता है। सबकी और उसके हाथ और
पानी चाहिए हम्म पानी चाहिए।
चरण हैं, सब और नेत्र, सिर और मुख हैं, सब और कान, वही जगत में सबको घेरे हुए स्थित हुए हैं। वह सब इंद्रियों के गुणों को प्रकाश है और पर उसके कोई इंद्रिय नहीं है, जिसको किसी से आसक्ति नहीं है। वह जो सबका आधार है, जो स्वयं निर्गुण होने पर भी गुणों का भोगता है, जो सब भूतों के बाहर भीतर, जो तो अचर और चर है, जो अत्यंत सूक्ष्म होने के कारण भी जाना जाता है, जो दूर भी है और निकट भी है, जिसके विभाग नहीं होते, जो भिन्न भिन्न भागों में व्यक्त रहता है, मान सम्मान रहता है, समस्त भूतों का पालन और नाश उत्पन्न करने वाला वही ज्ञेय है। वह अंधकार से परे है, ज्योतिषमान पदार्थों को ज्योतिष देता है, वही ज्ञान जानने पर योग्य पदार्थ और ज्ञान के द्वारा जानने योग्य सबके हृदय निवास करता है। इस प्रकार क्षेत्र ज्ञान और क्षय ज्ञान इसको संक्षेप में कहा। इसे जानकर मेरा भगत पदों मेरे ब, मेरे भग पद के योग्य होता है। प्रकृति और पुरुष दोनों ही अनादि हैं। विकारों और गुणों की उत्पत्ति प्रकृति से हुई है। कारण और सुख करण के प्रकृति की ही उत्पन्न करती है। पुरुष तो सुख और दुख का भोगता है, परंतु प्रकृति में पुरुष रहता है। प्रकृति गुणों का भोग करता है और तदनुसार उत्तम तथा उद्धम योनि में जानता है।
इस देह में उपद्रष्टा, अनुमंता, भर्ता, भोक्ता, महेश्वर, प्रात्मा, परमात्मा और परम पुरुष कहते हैं। इस प्रकार के गुणों के साथ प्रकृति और महापुरुष को जानता है, उस रहन सहन चाहे जैसा हो, पुनः ऐसा जन्म नहीं होता। पुनः ऐसा जन्म नहीं होता। कोई ध्यान से, कोई सांख्य नहीं योग है और कोई कर्म योग के द्वारा अपने को आत्मा से देखते हैं, परंतु कोई तो इस प्रकार से ना जानते हुए भी दूसरों को सुनकर ध्यान करते हैं। श्रद्धा से सुनकर वे ही मृत्यु को पार सक, पार चले जाते हैं। हे अर्जुन, स्थावर और जंगम सब प्राणी क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ के संयोग से ही होते हैं। हे परमेश्वर, सब भूतों के समान रूप ही हैं। भूतों को नष्ट होने पर उनका नाश नहीं होता। इस भांति जो देखता है वही देवता है। सब में समान रूप से स्थित परमेश्वर को देखता हुआ जो अपनी आत्मा का नाश नहीं करता वह उत्तम गति को प्राप्त करता है। और जो ये देखते हैं कि प्रकृति द्वारा सब कर्म होते हैं और आत्मा अकर्ता वही मानव देवता है। जब जब वह भिन्न भिन्न भूतों के को परमेश्वर के बीच एक रूप देखता है और उसी से उसका विचार विस्तार होता है, तब वह ब्रह्मा को प्राप्त होता है। हे कांते, अनादि निर्गुण होने से परमेश्वर अव्यय है और शरीर में रहता हुआ भी वह कुछ नहीं है। करता ना उसमें लिप्त होता है। जैसे आकाश सर्वत्र व्याप्त होने पर भी किसी से मिलता नहीं, उसी भांति वह देह सर्वत्र व्याप्त ये आत्मा भी उसमें लिप्त नहीं होता। हे अर्जुन, जैसे एक ही सूर्य सारे लोकों में प्रकाशवान है, प्रकाशवान करता है, वैसे ही क्षेत्र समस्त क्षेत्र को प्रकाशित करता है। जो लोग ज्ञान और दृष्टि से क्षेत्र क्षेत्र का प्रभाव तथा भूतों की प्रकृति देखकर मोक्ष का उपाय जान लेते हैं, वे परम पद को प्राप्त कर लेते हैं। तेरहवां अध्याय। श्री नारायण जी बोले, हे लक्ष्मी, अब तेरहवें अध्याय, हे लक्ष्मी जी, अब तेरहवें अध्याय का महात्म्य सुनो। दक्षिण देश में हरि नामक एक नगर था। वहाँ एक व्याभिचारिणी स्त्री रहती थी। एक दिन एक पुरुष को उसने वचन दिया कि अमुक स्थान पर तुझको मिलने आऊंगी, तुम वहाँ चलो। तो वह पुरुष किसी और वन में चला गया और वह स्त्री ढूंढते ढूंढते हैरान होगी, पर वह पुरुष नहीं मिला। सांझ होगी तब वह गणिका अपने उस प्रीतम के नाम लेकर पुकारने लगी। इतने में वह पुरुष मिल गया। दोनों प्रसन्न होकर बैठे। इतने में शेर आया और गणिका को खा गया। तब देवभूत धर्म देवदूत धर्मराज के पास गणिका को ले गए। धर्मराज ने हुक्म किया, हुक्म दिया, इसको इस चंडालिनी का इसको चंडालिनी का जन्म दो। श्री नारायण जी बोले, हे लक्ष्मी हे लक्ष्मी, उसने गणिका का की देही त्याग कर चंडालिनी की देही पाई है। कई दिन पीछे वह एक दिन नर्मदा नदी के तट पर चली गई। वहाँ एक देखा कि एक साधु गीता जी के तेरहवें अध्याय का नित्य पाठ करता था। उसने उस उस उस, उस पाठ को सुन लिया। तब तेरहवें अध्याय का प्रसाद माया तो चंडालिनी के प्राण छूट गए। उसने देवदेही पाई, आकाश में विमान आया और जिस पर बैठकर वैकुंठ को चली गई। श्री नारायण जी बोले, हे लक्ष्मी, ऐसा तेरहवें अध्याय का महात्म्य है जो प्रति प्रीति के साथ इसका पाठ करते हैं, उसके फल को वर्णन नहीं किया जा सकता। अनजाने होकर भी पढ़े तो परम धाम की प्राप्ति होती है। चौदहवां अध्याय। श्री भगवान जी बोले, हे अर्जुन, फिर भी ज्ञानों में श्रेष्ठ ज्ञान मैं तुमको कहता हूँ, जिसको जानने से सारे मुनिजन मोक्ष रूप में परम सिद्धि को प्राप्त हुए हैं। इस ज्ञान की सहायता से मेरे स्वरूप को प्राप्त हुए हैं। लोग सृष्टि के समय जन्मते और नहीं हैं और प्रलय काल में कष्ट नहीं पाते। हे अर्जुन, पर ब्रह्मा मेरी योनि है, मैं उसमें गर्भ को रखता हूँ और उसमें भूतों की उत्पत्ति होती है। हे कांते, सब गर्भों में जो विभूतियाँ उत्पन्न होती हैं उनका उत्पत्ति स्थान प्रकृति है और मैं बीज देने वाला पिता हूँ। हे महाबाहो, प्रकृति से उत्पन्न सत्व, रज और तम तीनों गुणों दे रहने में वाले निर्विकार आत्मा को बांध लेते हैं। अनंत और इनमें तत्व निर्मल होने के कारण में प्रकाशित निरुपद्रव है, जो प्राणी सुख को और ज्ञान के साथ बांधता है। एकांते रोगात्म रोजा गुण तथा तृष्णा आसक्ति उत्पन्न होती है, जो वाणी जो प्राणी को कर्म के साथ बांधती है। तमोगुण की उत्पत्ति अज्ञान से है। ये प्रसाद आलस्य निद्रा रूप में को आधारण प्राणी को बांधता है। अर्जुन, सत्व सुख उत्पन्न करता है, रज गुण कर्म पैदा करता है। तुम सब ज्ञानों को ढक कर प्रसाद पैदा प्रमाद पैदा करता है। हे अर्जुन, सत्व गुण रज और तम को दबाकर बढ़ता है। इस प्रकार राज सत्व रज सत्व और तम को और तम सत्व रज को दबाकर बढ़ना चाहता है। इस देह में इंद्रियों द्वारा जब ज्ञान का प्रकाश उत्पन्न हो तब समझिए कि सत्व गुण की विशेष वृद्धि हुई है। और हे कांते, रजोगुण वृद्धि के लोभ कर्मों प्रवृत्ति और कर्मों का आरंभ है। अशांति और इच्छा उत्पन्न होती है। कुंती नंदन, तमोगुण की प्रबलता में अविवेक और अनुधम प्रमाद और मोह ये सब होते हैं। जब देह को सत्व गुण की उदय और मृत्यु प्राप्त होती है तब वो ज्ञानियों ज्ञानियों के प्रकाश में लोक को पाता है। रजोगुण के हृदय से मरकर कर्मों का आसक्त हुआ मनुष्य जन्म लेता है और तमोगुण के हृदय में मरा हुआ मूढ़ योनि में जन्म पाता है। सात्विक पुण्य कर्म पुण्य कर्म का फल भी सात्विक और कलंक रहित होता है। राजस कर्म का फल दुख और तामस कर्म का फल अज्ञान है। सत्व से ज्ञान उत्पन्न होता है, रज से लोभ और तम से प्रमाद और मोह से अज्ञान की उत्पत्ति होती है। सात्विक पुरुष को उत्तम और राजस को मध्यम, अध्यम, तामसवी लोगों के बीच नीच गति प्राप्त होती है। दो दृष्टि गुणों से अलग अर्थात निर्गुण साक्षी मात्र आत्मा जान लेता है, वह मेरे रूप को प्राप्त होता है। जो देह शरीर उत्पन्न होने वाले सत्व, रज और तम इन गुणों को जीत लेता है, वह जन्म और मृत्यु, बुढ़ापा, रोग छूट कर मुक्ति पाता है। अर्जुन ने पूछा, हे प्रभु, कैसे मालूम हो कि अमुक मनुष्य ने तीनों गुणों को पार पार किया है, उसका क्या बर्ताव है, किन उपायों के वह तीनों गुणों को त्यागता है? हे पांडव, प्रकाश प्रवृत्ति मोह होने से जो दुखी न हो, निर्वृत्ति होने से उनकी इच्छा न करे, उदासीन मनुष्य के समान जिसको सब दुख समान है और गुणों के कर्म होते ही रहते हैं, ये जानकर। जो निश्चित रहता है और कभी भी विचलित नहीं होता, जिसको सुख और दुख, मिट्टी और पत्थर सब गुण प्रिय और अप्रिय, निंदा स्तुति समान है, जो धीर है, जिसने सभी बखेड़े छोड़ दिए हैं, उसे गुणातीत कहते हैं। जो अन्य भक्ति से मुझे पूजता है वह तीनों गुणों को जीतकर ब्रह्मा भाव को पाता है, क्योंकि ब्रह्मा की ब्रह्मा का और विकार रहित मोक्ष का सनातन धर्म और धर्म का और अखंड सुख का भंडार ही मैं हूँ। चौदहवें अध्याय का महात्म्य। श्री नारायण जी बोले, हे लक्ष्मी, संकल्प संकल्प द्वीप में एक <clears throat> द्वीप का राजा एक दिन शिकार खेलने को गया और <clears throat> भी राजा उसके साथ शिकार खेलने चले गए। संकल्प द्वीप के राजा ने दूसरे राजाओं के साथ शर्त लगाई, जिसका कुत्ता शिकार मारे सो लोवे लेवे। सब राजाओं ने अपने अपने कुत्ते को छोड़े। जब एक सोमिया निकला, उसके पीछे कुत्ते दौड़े और सुसिया दूर निकल गया, कुत्ते पीछे रहे। सकलदीप के राजा के कुत्ते ने सुसिया को पकड़ा। लोगों ने शोर किया तो कुत्ता दु, दुचिता हो गया और सुसिया फिर भागा। कुत्ते के दांत सुसिया को लगे और रुधिर टपकता जाए, सुसिया भागा जाए और कुत्ता पीछे रह जाए। भागते भागते वन में कुछ कच्चा तालाब पानी से भरा था। वहाँ एक साधु रहता था। उस तालाब में सुस्या जा गिरा और पीछे से वह कुत्ता भी जा गिरा। इतने में राजा भी घोड़ा दौड़ाकर वहाँ पहुँचा तो देखा दोनों तालाब में मरे पड़े हैं और देवदेही पाकर बैकुंठ को चले गए। राजा को देखकर दोनों उन्होंने कहा, हे राजन, तू धन्य है, तेरे प्रताप से हमने देवदेही पाई है। राजा ने पूछा, वह कैसे? तब उन दोनों ने कहा, हम नहीं जानते, इस जल को छूने से हमें देवदेही मिली है। राजा ने कहा, मेरे धन्य भाग जो तुम्हारा उद्धार हुआ। इतना कहकर बैकुंठ को गए। राजा ने नमस्कार करके पूछा, हे संत जी, समूचा वृत्तांत कहो, ये कौतिक मैंने कोसा कैसा देखा? सुस्या और कुत्ता दोनों जल के स्पर्श करने से उद्धार हो गया, तो ये जल कैसा है? तब उन संत ने कहा, राजन, मेरे गुरु यहाँ रहते थे, वह नित्य स्नान कर, कर गीता के चौदहवें अध्याय का पाठ किया करते थे। मैं भी यहाँ नित्य स्नान करता था, करके गीता के चौदहवें अध्याय का पाठ करता हूँ। राजा ने कहा, धन्य है जो उसके प्रताप, आपके प्रताप के साथ ऐसी योनियों का उद्धार हुआ। मेरे धन्य भाग हैं जो आपका दर्शन प्राप्त हुआ। हे श्री नारायण बोले, हे लक्ष्मी, ये गीता जी के चौदहवें अध्याय का महात्म्य था। <clears throat> पंद्रहवां अध्याय। श्री भगवान जी बोले, हे अर्जुन, संसार अश्वत्थ पीपल के समान है, जिसका पुराना पुरुष रूप जड़ ऊपर है और चराचर शाखा नीचे है। वेद इसके पत्ते हैं और जो जानता है वही वेद है का ज्ञाता है। जिसकी शाखाएं ऊपर फैली हुई हैं, सत्व रज और तमोगुण इसकी रसवाहिनी है, नाड़ियाँ हैं, इनसे इसका पालन होता है। शब्द रूप आदि इसकी डालियाँ हैं, पीछे कर्म रूप में प्रकट होने वाली इसकी जड़ें और नीचे मनुष्य लोक में और भी नीचे तक नीचे तक चली गई हैं। पर अश्वत्थ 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 का यही रूप इसका आदि अंत आदि और आदि अंत और आकार संसारी प्राणी के ध्यान में नहीं आता। तथापि इसकी जड़ें गहरी हैं। ऐसे में इस पीपल को वैराग्य रूपी दृढ़ शास्त्र से काटकर वह स्थान ढूंढना चाहिए जहाँ से फिर लौटना नहीं पड़ता। और साथ ही ये विचारना चाहिए कि जिसमें वह पुरातन प्रवृत्ति उत्पन्न हुई है उसी आदि पुरुष की मैं शरण हूँ। अहंकार और मोह रहित संग द्वेष को जीतने वाले आत्मज्ञान के निरस्त सब कामनाओं से दूर दुख नामक द्विध पदार्थों से मुक्त ऐसे ज्ञानी पुरुष शाश्वत पद को पा जाते हैं, जिसे सूर्य चंद्रमा अग्नि प्रकाशित नहीं करते, वही मेरा परम धाम है। वहाँ जाकर लौटना नहीं होता। मेरा सनातन अंश इस जीव के लोक का रूप धर कर धर कर प्रवृत्ति में स्थित पांचों इंद्रियों और छठे मन को उसमें छुड़ाता है। जैसे वायु पुष्पदिकों की गद को दूसरे स्थान में ले जाती है, इसी प्रकार ये देह स्वामी शरीर धारण करने के बाद जब उसका परित्याग करता है तब इंद्रियों और मन को साथ ले जाता है और कान, आंख, चर्म, जीभ, नाक, मन का आश्रय लेकर वह जीव पुष्यों विषयों का भोग करता है। एक देह से दूसरी देह को जाते हैं अथवा एक ही देह।
एक ही देह में रहते हैं। अथवा इंद्रियों से युक्त हो विषयों का उपयोग करते हुए इसको मूर्ख देख नहीं सकते, किंतु ज्ञान रूप नेत्र हैं, वो देखते हैं। यत्न करने से ही योगी जन इसे देख सकते हैं, परंतु अज्ञानी यत्न कर करके भी इसे नहीं देख पाते। तेज जो तेज सूर्य चंद्रमा और अग्नि में वर्तमान है, इस जगत को प्रकाशित करता है, उसे मेरा ही तेज समझो। मैं ही पृथ्वी में प्रवेश कर अपने तेज से समस्त भूतों को धारण करता हूँ और इनमें रस स्वरूप चंद्रमा बनकर मैं ही सब औषधियों का पोषण करता हूँ। जठा जठराग्नि होकर प्राणियों की देह को प्रविष्ट करता हूँ और प्राण वायु अप अपान वायु में संयुक्त होकर चारों प्रकार के भक्ष्य भोज और चोष्य लेह से भोजन किए हुए प्राणियों के अन्न को भी पचाता हूँ। संपूर्ण भूतों के हृदय कमल और निवास करता हूँ। मुझसे ही स्मृति ज्ञान और उनका नाश होता है। सब वेदों में जानने योग्य मैं ही हूँ, वेदांत करता और वेदों का ज्ञाता भी मैं हूँ। इस संसार में चर और अचर ये दो पुरुष हैं। जितने जितने नाशवान प्राणी हैं वे चर कहलाते हैं और उसमें कूट सत्य अर्थात शैल शिखर भांति स्थिर चैतन्य को अचर कहते हैं। किंतु उत्तम पुरुष परमात्मा विकार रहित होते हैं। सर्वनियंता बुद्ध बद मुक्त बद मुक्त और नित्य रूप तीनों लोकों में विष्ट होकर धारण पोषण करता है। वह इन दोनों से अलग है। मैं चर और अचर उत्कृष्ट इसी कारण से लोक और वेद पुरुषोत्तम नाम से विख्यात हूँ। हे भारत, जो ज्ञानी जन इस प्रकार के मुझको पुरुषोत्तम जानते हैं, वे सब कुछ जानते हैं। सर्व तो भवेत मेरा ही स्मरण करते हैं। हे भारत, शास्त्र गृह वेद को जो मैंने कहा जानकर बुद्धिमान पुरुष कृतकृत्य होते हैं, कृतकृत्य होते हैं। इति श्रीमद्भगवद्गीता गीता सुपनिषत्सु ब्रह्म विद्या योग शास्त्रे श्री कृष्ण अर्जुन संवाद वृक्ष योग नाम पंद्रहवा अध्याय।